एक भी इस दावा जो है ये दावा को पहल करने के लिए इस काम को सिग्राता से आगे करवाई करने के लिए कुछ करवाई नहीं किया है जैसे पुरूी सिंभूम में एक भी जो है पट्टा देने का काम नहीं हुआ है जो समुदाइक वन संसाधन जो अपने रजासु गाह में तमाम जो भूमी है जो अपने उस गाहों के अंदर में जंगल है जो रोज़कार का खाधन है वहाँ जीव को परजन करता है और वो जो आस्रित है उनको अधिकार देने का कानून है लेकिन उनको आज तक वन्चित करके रखा गया है और वो कानून बीना लगू किये ही आज लगू ही ठीक से नहीं हुआ है और फिर दुबारा जो है आदिवासियों के साथ जहां जो आन्या परमपरगत निवासी जो वर्सों से रह रहे हैं उसके साथ फिर से जो है अते हैसिक आन्या करने का सरकार साजिस राच रही है इसलिए इस कानून को हम लोग मांग करते हैं कि इस कानून को जो है केंदर साकर पहल करें और उनर आवलोकन करने के लिए जो है अपना कार्य को जो है आगे बढ़ाए या अध्यादयस लेने का पहल करें और एक भी जो है जो जंगल में जो वसवास कर रहे हैं जो रह रहे हैं उनको बिना हटाए जो है उनको अधिकार मिले जो बनाधिकार कानून 2006 के तहट यही हमारा मांग है सरकार यदि इस दिशा में सुप्रीम कोट का अधेव के आधार पर यदि करवाई कर चाई है तो उसका जोर्दार हम लोग अंदूलन जो है आगे ले जाएंगे जा नाम हो है मदन मोहन समाटी करिकस्ता जंसे स्कोट जी मंतन जी यह जो बिरूद कारिश्क्रम है वह हाल में सुप्रीम कोट का जो आधेश आया है कि बनाधिकार कानून के तहत जो मामले रद हो गया है उन जगों पर से उन दावेदारों को विदखल किया जै सुप्रेम कोड का ये आदेश गलत आदेश है और ये फारे कानून बनादिकार कानून में अनावसक छेड़ खाल बनादिकार कानून में ये बात दर्ज है उसके निमाओली में भी यह बात दर्ज है कि बीना कारण के कोई भी आवेदन, कोई भी अनुसंसा रद नहीं की जा सकती है और बीना कारण बताय बीना सुचना दिये भी यह अनुसंसाय बना अधिकार करके जो अनुसंसाय है जो ग्राम सभा से पारित होते हुए SDOTC तक पहुँची है जिनका कारण नहीं बता आए गया वैसे कानूनों वैसे रद्गियों को वैसे रिजेक्शन को उजर कानूनी मना जाना चाहिए लेकिन सरकार सुप्रिम कौर्ट ने यह आदेश दिया है यह नहीं आदेश दिया कि रिजेक्शन क्यों हुआ रीएक्सन का कारण क्यों नहीं बताया गया इसकी जगह पर यह आदेश यह बोलता है जो सद्ध्रहर हैं पहले से उनको बनादिकार नहीं मिलना चाहे उनको वहटा दिया जाने चाहिए सुप्रीम कोड के है यह सोचना चाहिए था कि अभी जो है जो सर्कार के पास जो संसाधन है ऐँ जिप्य सर्वेगे माध्यम से गूगल ऑजिप्ये के माध्यम से पता चल सकता था की कौन- цен लोग की जवन पर 2005 के पहले से हैं और उसके आधार पर जो हैं वहां जिस पर पहले से खेती हो रही है जहां जंगल नहीं है जहां 2005 के पहले से वहां खेती हो रही है उसके दाविदार कौन है? खोचते हुए सरकार को अपनी पहल से लोगों को बनाधिकार देना चाहिए व्यक्तिकत खेती का और गम से कम जंगल के बगल में जो गाउं हैं उनके पास का जो जंगल है उसको तो सारे गाउं को बनाधिकार सामधाईक पट्ता मिलना चाहिए था यह आदेश जारी करने के बदलेक जो तथा कधित पर्यावनबादी हैं जो जम्तियों को जानवरों को बचाना चाहते हैं और आत्मियों के जिनकी क्या कोई फैलो नहीं देते हैं कोई unpleasant नहीं देते हैं जिनको आदिबासी जंगल विरोधिर लगते हैं दरसल बन को बरबात करने वाला बन विभाग है आदिवासी नहीं तो यह जो होना चाहिए था कुछ पर्यानवादियों के मामले को ध्यान देटी हुए सुपरीम कोट ने जो खसला दिया है वण भिरोधी है बनाधिकार कानून भिरोधी है आदिवासी बिरोधी है बन पन रिभर रहने वाले जो पाड़मपरी गर आदिवासी निवासी है कानून के बिरोधी है और इसके इस आदेश के पीछे का समसे बढ़ा कानून है कि नर्यन मुखेद्र सरकार ने बाकी राजियों की सरकार ने बना अधिकार के पक्ष में जो अपना पुखता अधार रखना चाहिए था अपनी प्रतिवधिता जो जाहिर करनी चाहिए थी 2000 के आधिकार कानून के प्रति और 2005 से पहले जो वहां रह रहा है ख्यतिक कर रहा है उनके अधिकार के प्रति इसके लिए अच्छा वकिन नहीं किया एक सामान्ने वकिल के अवाल हाजिय रहने के लिए फेए तिया तो चीज तरह से 30 पॉइंट डोस्टर के मामले में सुप्रिम कोर्ट का अदेश आया उसी तरह से इस बार केंदर सरकार के गलत रवय आदिवासी विरोधी और बन पराधारित अन्य निवासी विरोधी रवये की वज़ा से इस बार सुप्रिम कोर्ट का यह ओडर आया है इस से जाहिर है किता सरकार अधिकांस राज्यों की सरकारे और केंदर सरकार तो लिशेस कर दरिक विरोधी सावी बन पराधिकार कानून में चेर चार नहीं होने दिया जाएगा और उसकी सुरक्षा के लिए रायूती के स्तर पर समाजी के स्तर पर ये अंदोलन अभियान पुरे दियस पर में चलता रहेगा उसी अंदोलन के हिस्से गुरुप में हम लोगों ने यहां बिरोध प्रदस्रांपना किया